Dash represents a specific time when children are particularly susceptible to certain kinds of stimuli in their environment यानि Dash उस vicious समय को कहा जाता है जब बच्चे उनके वातावर्ण में खास प्रकार से उद्दीपन के प्रती विशेश रूप से घ्रणश्म होते हैं That means जो भी stimulus environment में अभलेबल हैं मानली जो बच्चे के सामने एक ग्लास भी रखा हुआ है मानली जो किसी ने कुछ बोला भी है हर चीज़ पर उसका ध्यान है जितने भी stimulus है वो उनके प्रती क्या है sensitive है तो simple answer क्या हुआ sensitive periods फिर भी बागी के तीन options तो पढ़ना जरूरी है explicit period क्या होगा जब वो express करने में busy है तो explicit तो तब होगा जब वो ग्रहन करने के बजाए express कर रहा हो फिर आएगा plasticity duration जी नहीं plasticity का मतलब इससे दूर दूर तक नहीं mental stagnation जी नहीं answer क्या होगा sensitive period यानि sensitive अवधी अगर ये language के लिए बात होती तो हम कहते हैं कि sensitive period देखो अलग-अलग चीज़ों के लिए अलग-अलग sensitive period होते हैं जैसे language और socialization के लिए early childhood यानि 2-6 वर्ष एक sensitive period है एक समवेदन चीलकाल है कि बच्चे के सामने आप जो भी भाषा बोलेंगे वो उसको बहुत तेजी से उन stimulus को ग्रहन कर लेगा राइट आगे बढ़ते हैं next question पर यहां answer है sensitive period question number 2 देखिए एक बार वही जो आपके statement और assertion वाले questions है ठीक अगर हम बात करते हैं assertion की यानि एक statement है उसके बाद उसका reason given है तो यह reason सही भी है कि नहीं यह आपको यहां पढ़के सोचना है assertion क्या है कथन क्या है comparisons among children can very accurately assess a child's developmental progress यानि कि बच्चे के विकास की प्रगती यानि बच्चे को अगर आप compare कर रहे हैं अगर आपको यह assess करना है कि कितना विकास हुआ है तो आप सको compare करें बाकी बच्चों से इससे उसका सही progress का पता लग जाएगा comparisons को हम हमेशा avoid करते हैं किसी भी question में यह बिल्कुल भी child centric नहीं है ठीक है फिर आते हैं मतलब यह गलत हो गई बात फिर आते हैं next पे next जो option है इसका जो reason दिया है कि comparison करने से आपको बच्चे की progress का पता चलेगा उसकी developmental progress का पता चलेगा इसका reason इनों ने दिया है because the pattern and sequence of development as well as the rates of development are the same for all children universally मतलब की विकास का स्वयरूप एवं अनुक्रम एवं दर सब दुनिया के सारे बच्चों के लिए same होते हैं universal होते हैं यह हमने एक development का principle पढ़ा है कि जो development है वो universal है सार्व भॉमे के दुनिया में सारे बच्चे एक ही sequence से एक ही order से हो करके गुजरते हैं बट इसमें एक word का catch है चो मैंने बहुत बार आपके साथ discuss किया है कि rate same नहीं हो सकता sequence can be same infancy के बाद early childhood ही आएगा दुनिया के हर बच्चे के लिए ऐसा नहीं होता पहले adult sense में चला गया फिर चला जाएगा early childhood में sequence है पूरी दुनिया में सेम है universal है ठीक बात है जो pattern है वो सब के लिए same है ऐसा तो नहीं है बच्चा पहले दौडना शुरू कर देगा बाद में खड़े होना शुरू करेगा बाद में चलना शुरू करेगा पहले बच्चा गिसट के चलना जिसको हम crawling कहते हैं वो शुरू करेगा फिर खड़े होना शुरू करेगा फिर चलना शुरू करेगा फिर भागना शुरू करेगा ये pattern that means सब के लिए same है लेकिन rate सब के लिए same नहीं हो सकता हो सकता है दो बच्चे जो same age के हैं किसी में जल्दी बोलना आ जाए किसी को कोई जल्दी चलना शुरू कर दे दूसरे वाले से तो दर जो है वो individual differences होते हैं दर में ना कि universal होती है तो universal नहीं हो सकती इस एक word की वजहा से यह गलत हो गया नहीं तो reason सही था है ना तो हम कहेंगे both A and R are false देखो कितनी गलतियां कर रहे हैं लोग 37% ने सिर्फ answer सही दिया और यह पहला chapter है development का अगर आपने सिर्फ marathon भी देखी होती child development की जो psychology की मेरत होने तब भी आप यह गलत नहीं करते एक चकर क्या है जो topic हमें आते हैं उन्हें हम इतना for granted लेते हैं हमें लगते आरे यह तो पता है कुछ और बताओ नया आगेगा और जबकी majority जो questions है वहीं से आने हैं development दुनिया को कोई paper होगा जिसमें development से question ना आए चलते हैं चलते हैं next question पर चलते हैं question number three देखेगा एक बार secondary socialization maps the period in dash when the child begins to attend formal institutions such as the school question यानि बच्चों का द्वित्यक सामाजी करण डैश की अवस्था में प्रारंब हो जाता है जब वह school जैसे आपचारिक संस्थानों में जाना शुरू कर देता है हमें पता है school age generally 7 वर्ष 6 वर्ष तो minimum है ही पहली class में बच्चा जाएगा कि school age formally तो तब होगी तो यहां कहीं भी option मारे पास later childhood नहीं है infancy हो नहीं सकता adolescence हो नहीं सकता क्योंकि इसमें थोड़े ना वह school जाना शुरू कर रहा है उससे पहले जाना शुरू कर चुका वो अवस्था है जहां पे वो at least play way में तो जाने ही लगेगा और 6 वर्ष तक आते आते पहली कक्षा में भी चला जाएगा ठीक है तो हमें options के according कई बार answer करना होता है तो यहां पे best option क्या है early childhood पारंपरिक नहीं कहेंगे यह paper में भी ऐसी आया था पारंपरिक ही लिखा हुआ लेकिन इसको पूर्व बाल्यवस्था कहते हैं पूर्व बाल्यवस्था ठीक जब वो पहली बार घर से निकल करके बाहर की दुनिया में कदम रखता है चार बच्चों के साथ मिलता है that means secondary socialization उसका शुरू हो जाता है गौर सामाजी करण प्राथ में कब होगा जन्म से इंफैंसिया तीन साल तक में ली उसका सेल्फ का कॉंसेट बनता है उस दौरां primary childhood ही सरी primary socialization का ही main role है वो जो की family से होगा middle childhood तो कहीं 8 से 11 के बीच आता है तो इसको तो वैसे भी हम consider नहीं कर सकते लेटर होता है एक बार को तो सोचते ठीक तो early childhood इसका सही उत्तर हैगा क्योंकि reason yes socialization के context में बूचा है socialization पहली बार घर से कब निकलेगा proper school से बच्चा वो आपका early childhood में निकलेगा कब playway में जाने के लिए या फिर 6 तक आते आते पहली कक्षा में जाएगा right but school age इसको नहीं क्याते हैं यह याद रखेगा दो question अलग अलग question नहीं है ठीक आगे बढ़ेंगे fourth question पे देखेगा ए proportions words पे focus कीजएगा proportions ratio proportion याद आ रहे आपको ठीक abstractions अमूर्थ होता ठीक logical relationships किसके बीच में abstractions के बीच में अगर सिर्फ logical लिखा होता hypothetical यह words कहां याद आ रहे हैं प्याजे की theory याद आ रही होगी आपको some people can't focus से हम याद रखते हैं SPCF यानि sensory motor pre operational concrete operational और formal operational जहां पे word abstraction आ process आ जाए परी कल्पना आ जाए डैट नीज लास्ट स्टेज की रेशो प्रपोर्शन आ जाए लास्ट स्टेज की बात हो रही है जिसको हम formal operational stage क्याते हैं 11 से 15 वर्ष अमूर तवस्था 52 परसेंट लोग सही दे रहे हैं इसका उत्तर तो बढ़िया बात है अगर सिर्फ logical होत होता यहां पर यह abstract नहीं होता hypothetical नहीं होता सिर्फ logical होता तो logic सबसे पहले concrete operational में आता है 7 से 11 में अगर होता तो answer फिर कभी यह चला जाता अभी answer क्या है 11 से 15 ठीक है उनको पढ़िये ठीक से question number 5 जो लोग नए आए हैं उनकी बात हो रही है question number 5 देखेगा एक बार which जिनका UP debt में अच्छा score हो वो लोग mail कर दी जगा है ना एक दो लोगों से interact करने की मेरी पूरी कोशिश ठाएगी question number 5 देखेगा which of the following is a critique of Jean Piaget's theory यानी Jean Piaget की theory का critique कौन है बताइए एक बार आलोचना कौन से वाक्य में हुई है कौन से statement में हुई है किस option के थुरू Jean Piaget की theory को criticize किया गया है आलोचना हुई है अब देखो जिन लोगों ने Piaget को ठीक से नहीं पढ़ा उनको दिक्कत होगी क्योंकि उनको क्या चाहिए हमसे तो सीधा सीधा sensory motor stage पूछ लो हमसे तो pre operational पूछ लो हमें घुमा के question मत दो और घुमा के question नहीं देंगे तो फिर competition कैसे बढ़ेगा है ना फिर तो वही question आता र चलिए ठीक है children are active beings ऐसा तो प्याजे कहते हैं ये criticism थोड़ी हुआ ये अलोचना थोड़ी हुई ये उनकी बुराई थोड़ी हुई है ना हमसे तो बुराई पूछी है हमसे तो criticism पूछा है critique पूछा है जहां अलोचना हुई हो c option है children's thinking is qualitatively different from that of adults बिलकुल सही बात है गुडातमकता में अलग होती है बच्चे की thinking बजाए के quality बजाए के amount के ये बात तो हम बहुत बार डिसकस कर चुके हैं दो तीन बार question आ भी चुका है इस पे कि quantitative यानि quantity सेम है बच्चा सेम मात्रा में सोचता है बस प्रकार अलग है quality of thought अलग है हो सकता है आप 20-21 साल की उमर में breakup आपके लिए मुद्दा हो एक चार साल की बच्चे के लिए हो सकता है उसका खिलो ना तूट गया वो एक मुद्दा है लेकिन सोचता वो भी है सोचते आप भी है that means quality में अंतर है quantity is same फिर है D option development of children takes place by their acting upon the environment ये बात भी बिलकु सही है और ये बात भी बिलकुल सही है कि बच्चे दुनिया की समझ अपने environment में actively knowledge को construct करके बनाते हैं अब 37% answer हो गया A option जो की सही है बाकी लोग सारे गलत आंसर कर रहे हैं जिन्नोंने A choose किया है सिर्फ वही सही है क्योंकि question में आलोचना पूछी है आलोचना क्या है development of children is dependent on their socio-cultural context यानि बच्चों का जो विकास है वो उनके सामाजिक सांस्कृतिक संदर्भ पर निर्भर करेगा इस बात को प्याजे ने इगनोर कर दिया ये प्याजे की आलोचना हो गए कि आप समाज और संस्कृति को कैसे बूल जा रहे हैं समाज और संस्कृती की तो बहुत बड हो कोई instruments हो बट समझ का विकास वो खुद करेगा जबकि वाइगोस की क्या कह रहे हैं कि सामाजिक संस्कृतिक संदर्भ बहुत ही जादा महत्वपून है किसके लिए बच्चे के विकास के लिए हम अपने समाज अपनी संस्कृति से बहुत कुछ सीखते हैं कई लोग अपन है वो criticism थोड़ी है वो तो support है एक तरह से तो question को पढ़के समझना मतलब half battle won आधी लड़ाई हमने लड़ ली अगर हमने सही question समझ लिया यार अच्छे questions कर रहा है हम खुशी खुशी like share करो energy बढ़ा जीन प्रक्रिया से किस प्रक्रिया में इस्थाना तरित किया है जिन लोगों ने जल्दे बाजी में आंसर किया जो कि 61% इतनी जल्दी में उन्हों ने देखा प्याजे भाइवास की मतलब एक्टिव मतलब आंसर 61% आंसर यही है जो कि गलत हैं बिल्कुल पूरे तरीके से गलत हैं सिर्फ 40% आंसर आपके सही है अब 40 भी अब हो गए है ठीक पैसिव दो को लिखा हुआ है, सीखने की समझ को डैश प्रक्रिया से, यानि निश्क्रिया प्रक्रिया से, पैसिव प्रक्रिया से, निश्क्रिया प्रक्रिया से, सक्रिया प्रक्रिया में इस्थानांतरित किया है, यानि ट्रांसफर किया है, ट्रांजिशन किया है, किस से किस में learning as a passive process to learning as an active process में have shifted the understanding of learning as a किस से किस में question ने पूछा क्या है उस पे answer depend करेगा अगर पूछा होता कि active process में है और passive से shift किया है तो उत्तर बदल जाता ये आगे चला जाता है ये पीछे आ जाता तो question कैसे पूछा है language पर ध्यान दीजे और language अच्छी कब होगी जितने ज्यादा questions पढ़ोगे अच्छे से मतलब ये नहीं कि आप 10,000 questions का set लगा लो है ना मैं आपको sheets दे देती हूँ 10,000 questions की खूब भर भर के कर लो बट अगर understanding 1000 questions की भी नहीं है तो आप सिर्फ सही और गलत का उत्तर ढूनेंगे वो understanding develop आपकी हो सकता है 15 questions से हो जाए अगर आपने धंग से समझें तो वो 15 questions की understanding आपको 500 questions में help कर सकती है ठीक है तो answer क्या है B option mechanical, behavioristic, behavioristic, mechanical तो कहीं से कहीं तक हो गाई नहीं question number 7 देखिए according to Lev Vygosky the basis of learning is यानि learning का आधार क्या है Vygosky के अनुसार Vygosky की तीन चीजें है society, culture, language यानि समाद, संस्कृति और भाशा बताईए एक बार क्या सही उत्तर हो सकता है फटा फट्चान सकीजे social interaction, reinforcement, drill and practice changes in the structures of schemas schemas की बाद प्याजे कर रहे हैं drill and practice, बस आख बंद करके practice कराते जाओ, ना ऐसा प्याजे कह रहे हैं ना ऐसा Vygosky कह रहे हैं reinforcement, behaviorism का concept है विभारवाद का concept है, कि बच्चे को good, very good कहो इनका main concept कौन सा है समाज, संस्कृति और भाशा जब भी Vygosky दिखे, इन तीनों में से 99% चांस है, एक answer होगा social interaction, कि बच्चा अपने समाज के साथ अंतहक रिया करेगा, अन्योनिक रिया करेगा और सीखेगा, right जब आप चार लगों बैठके बात कर रहे हैं, आप बहुत कुछ सीख रहे हैं इसलिए तो हमें स्कूल भेजने हैं बच्चे को, नहीं तो वो किताबे घर भी बढ़ाई जा सकती थी कि social interaction होगा A option is the right answer सामाजिक अंतहकरिया Question number 8 देखेगा एक बार At which stage of Lawrence Kohlberg's moral development Lawrence Kohlberg का नैतिक विकास के सिधान्त के अनुसार Do individuals believe that society needs to update the rules over time यानि समाज में नियमों को time के अनुसार, समय के अनुसार बदला जाना चाहिए अगर नहीं बदला जाएगा तो क्या होगा सती पृथा हमेशा चलती रहती कभी भी पुनारविवा की बात ही नहीं होती भारत में या दुनिया में अगर हम बात करें तो education को हम कभी कहते हैं नहीं के लड़कियां भी जाएंगी वहाँ पढ़ने या जो अभी changes हम देख रहे हैं के army में भी allow कर रहे हैं हम या जो pilots हैं वो बन रही हैं लड़कियां ये सारी चीज़ने कभी होती ही नहीं है ना मतलब समाज में नियमों में परिवर्तन लाने की जुरत है समय के अनुसार बदलते हैं दो को society change हो रही है ऐसा तो नहीं है society को static चीज़ है कि कभी परिवर्तन नहीं होगा time के साथ society change हो रही है log change हो रहा है music change हो रहा है social order maintaining orientation यहर इस पे ना इसको एक बार check करने की जुरत है क्योंकि social contract orientation should be the right answer क्योंकि social order maintaining क्या कहता है कि समाज में एक order बना रहे इसलिए हम नियमों का पालन कर रहे है ठीक हालांकि इसमें दूसरा एक जो perspective वो यह हो सकता है कि उन नियमों को जुरत पढ़ने पे change किया जा सकता है है ना लेकिन most probably जो answer है वो समाजिक अनुबंध अनुविद्नियास होना चाहिए तो इक काम करना इस पे star mark कर ले ना मैं इसको एक बार फिर से re-check करूंगी और तब इस पे चर्चा करेंगे ठीक है क्योंकि ये क्या होता है इसकी stages में थोड़ा सा language में enter करेंगे इसको law and order कहते हैं वैसे तो लेकिन इनों ने law and order कहा नहीं है तो ये social order कह रहे हैं that means बन सकती है बार तो एक काम करो इसको star mark कर लो कल discuss करेंगे इस पे एक बार social contact orientation जो है यहाँ ज्यादा बहतर option है अगर मैं C के मुकाबले देखूं C गलत नहीं है बड़ D ज्यादा बहतर है तो इसको mark कर लो कल के लिए बाकी के दोनों तो possible ही नहीं good boy good girl तो हो गा ही नहीं फिर है question number 9 which of the foreign is a correctly matched pair of the type of intelligence and end state possibilities as per theory of Howard Gardner? Gardner की theory के according कौन सा एक end state हो सकता है किस एक intelligence का यानि चार options है हर एक option में एक type की intelligence दी हुई है Gardner ने art प्रकार की intelligence की बारे में बात की है multiple intelligence बहु बुद्धी के सिधानत में तो अगर हम बात करें पहला option है logical mathematical का end state possibility accountant बनना होगी दोको logical mathematical चहिए होगी accountant में लिकिन ये end state है ऐसा पता नहीं फिर B option पढ़ लेते हैं special intelligence इस्थानिक बुद्धी end state क्या है athlete जी नहीं ये bodily kind static में होगा bodily kind static जिसका body पर पकड़ है वो ही तो athlete बनेगा special क्या हो सकता है जिसको दिशाओं का ग्यान हो जिसको map का ग्यान हो वो navigator बन सकता है वो sculpture बन सकता है कार्टोग्राफर बन सकता है जो नक्षा बनाते हैं लेकिन athlete का क्या समबन्द है special से वो bodily kind static है intelligence linguistic जो intelligence है उसकी end possibility क्या है navigator की बिल्कुल भी नहीं linguistic से तो या तो poet बनेंगे author बनेंगे वक्ता बनेंगे ठीक intelligence third है interpersonal का end state है dancer interpersonal का नहीं ये भी bodily kind static में आएगा जो आपका dancer है interpersonal में आपके counselors, teachers, politicians ये सब आ सकते हैं कि लोगों के बीच अच्छे हैं तो यहाँ जो बहतर option है वो है A option but but इस question में CTAT ने सबको free number दिये हैं उन्होंने कहा है उन्होंने answer दे दिया 9 that means सबको free mark है क्योंकि logical mathematical भी कोई बहुत अच्छा option नहीं है accountant के साथ actually account लिखा नोन accountant भी नहीं लिखा ठीक तो ये इससे बहतर end states available है that means they have given the answer 9 that means free number for all तो अगर इसमें बाकियों से बहतर हो सकता था तो A हो सकता था otherwise कोई और ऐसा answer नहीं है जिसको हम सही कह दें ठीक है अंत्य स्थिति अनुपालन बुद्धी का प्रकार है शार्रिक गती समवेदर आत्मक्ता ठीक है अंत्य स्थिति अनुपालन C option आपका linguistic end state गायक नहीं होगा ये इनौने यहाँ पे अच्छा हिंदी में option अलग है और English में अलग है ये भी एक reason हो सकता है ठीक है बुद्धी का प्रकार भाशिक है अंत्य स्थिति क्या होगी लेखा पाल इस्थानिक मतब यह इनौने उधर अलग दे दिया इधर अलग दे दिया वास्तुकार यहाँ पे सही थी बात शारिक गती सम्विलियन शीलता में गायक नहीं होगा प्राकृतिक अंतहस्तिति में सिख्षक नहीं होगा ठीक बुद्धी का प्रकार भाशिक अंतहस्तिति अनुपालन संभावना क्या है लेखा पाल एक बार वो ठीक हो सकता था ये बट यहां पे जो सबसे बहतर आंसर है वो यही है B अगर हिंदी में देखें तो यह option दोनों में अलग है इसमें जो थोड़ा सा close option था वो A था इसमें जो बहतर option है वो B है ठीक अगे बढ़ लेते हैं पहले एक बार देख लेते हैं कि Gardner कहे क्या रहे हैं इस बार गलतियां तो हुई ही है पेपर में अगर हम बात करें और ये तो ये आठ प्रकार हैं Gardner के वीजोल इस्पेशियल पेंटर बन सकते हैं पेंटर बन सकते हैं आप आप स्कल्प्चर बन सकते हैं कि इस बालतियां की जो कि अएक नोग चाहिन हो काड्रोग्राफर बन सकते हैं कि इस लोगों के लिच अच्छे होगे जैसे scientist वाला और mathematician वाला linguistic verbal आपका भाशा से सम्मध देते हैं यानि भाशा पर अच्छे पकड़ होगी आप लिख अच्छा पाएंगे समझ अच्छा पाएंगे प्राइसरी मानती हैं इस तरह की एजूकेशन को आंसर कीजेगा फटाफट से पहला option है गिफ्स डिरेक्शन वाइल लेर्नर्स फॉलो ब्लाइंडली यानि टीचर डिरेक्शन देगा और बच्चे आँख बंद करके फॉलो करेंगे यह तो टीचर सेंटर बन गई जो है वो सामाजिक सांस्कृतिक मैनर में constructivist होगी रचनावाद भी होगी यानि बच्चा क्या करेगा actively construct करेगा meaningful learning को फिर है sets are rigid rigid नहीं कर सकते आप curriculum standard हो गया सबके लिए जबकि flexible होना चाहिए dynamic होना चाहिए uses assessment to rank the student दो को यह rank करना बच्चे को label करना यह सब negative बाते हैं यह हमें नहीं करना as teachers बहुत question आते हैं इस पर especially seated वोगेरा में question 11 देखिए child centered पर यह है new education policy से sammandit question according to national education policy NEP 2020 the progress card of the students communicated to the parents would be यानि NEP 2020 के अनुसार एक progress card या आपका जो result बनेगा वो किस basis पर बनेगा यह पूछा है हमसे ठीक है बदाए एक बार based on norm reference testing यानि norm reference होता है कि first कौन आ रहा है किसकी rank सबसे जादा है वो norm reference test है ठीक फिर है based on criteria reference यह है कि 33% बस pass कौन हो जा रहा है उस basis बनाएंगे are reflection of relative performance of students in comparison to classmates दूसरों से compare करके बनाएंगे जी नहीं best option क्या है D option है जो कि 60% लोग सही दे रहे है are reflection of the progress as well as the uniqueness of the student यानि विद्यार्थी की प्रगती वा विशेष्टता को प्रतिबंब करें मतलब एक scorecard ऐसा होगा जो reflect करें बच्चे की progress पर भी कितना उसने बहतर किया है प्रगती कितनी की है दूसरा उसके अंदर विशेष योगिता क्या है यूनीकनेस क्या है वो किस field में अच्छा कर सकता है 360 degree report card की बात हुई है किसमे new education policy में और यही सबसे बहतर option है क्योंकि बच्चे के अंदर क्या विशेष है दूसरे से compare करके क्या होगा report card ऐसा होना चाहिए जो बच्चे के बारे में uniqueness को लेकर के आए और दूसरा उसकी progress पहले से कितनी बहतर हुई है इसको लेकर के आए दूसरा आप बच्चे को खुद से compare कर सकते हैं और उसे करने के बजाए ठीक देखेगा एक बार यह ministry of education ने कहा भी है new education policy में जो holistic progress card होगा यानि सरवांगीन प्रगती कार्ड जिसको हम कह रहे है वो क्या होगा students को हम सभी aspect में evaluate करेंगे will be evaluated on cognitive affective and psychomotor कैप याद ना आपको BS Bloom का Benjamin Samuel Bloom कहते है ना cognitive iscus दिमाग से संबंदे तो उसके दिमाग को भी involve करें ऐसा report card हो उसके emotions किस तरफ है और psychomotor physically वो किस तरह से connected है चीजों से आगे बढ़ेंगे next question की तरफ next question है आपका question number 12 retention of students from socio-economically to ensure retention of students from socio-economically disadvantaged groups national education policy 2020 progresses the curriculum and pedagogy should be यानि कि वो बच्चे स्कूल में रहें retention का मतलब कि स्कूल छोड़के ना जाएं बच्चे रहें जो सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग से हैं जो कमजोर हैं जो गरीब हैं एक तरह से सामाजिक या सांस्कृतिक रूप से किसी भी रूप में वंचत हैं disadvantaged मतलब वंचत हैं जिनको बहुत जारा इज़त नहीं मिल पा रहें या जो एक जगा रुक नहीं पाते अलग अलग घूमते रहते हैं ऐसी तो बहुत सारी लोग है जो ट्रावल करते रहते हैं जिनका कोई डिगरी लेके घूम रहें तो उनको knowledge का के नहीं पता फिर है centered around textbooks यानि की textbooks के around हो दोको ना तो exams learning का कोई पैमाना है ना textbook learning का कोई पैमाना है engaging हो pedagogy यानि methods जो हैं वो engaging हो curriculum ऐसा बने जिसमें engage करने का मौका मिले बच्चे को active रहने का मौका मिले contextual हो बच्चे के संदर्भ के अनुसार हो वो बच्चा जिसको AC जिसने कभी देखा रही है अगर आप उसको example AC का देंगे कैसे connect करेगा that means संदर्भ में पढ़ाईए ऐसे आपना lecture ऐसा बनाईए जिसमें हर तरह का बच्चा connect कर पाए ठीक है तो संदर्भित होने चाहिए जो lectures हैं आपके engaging होनी चाहिए class active feel करे वो उसको मज़ा आये सीखने में इस तरह की class आपकी होनी चाहिए standard and uniform कभी नहीं होगा यह ध्यान रखेगा uniform और standard का मतलब सब के लिए सेम नहीं हो सकता आप equality की बात कीजे लेकिन equity की भी बात कीजे equality होता है सबको बराबर रखना equity होता है need के अनुसार किसी को importance देना ठीक तो uniform नहीं हो सकता सबको एक डंडे से नहीं हाक सकते child centered बात जबी भी की जाएगी यह ऐसे options हैं आपको देखके पता लग रहा होगा जो new education policy के questions आए हैं वो ऐसे questions हैं अगर आप थोड़ा सा अपनी समझ से या NCF वगेर आपने पढ़ा हुआ होगा तो आपके answer सही हुए होंगे इसका सही उत्तर C ही है ठीक है right answer is your C option question number 13 देखेगा एक बार sex is dash while gender is dash पता नहीं कितनी बार हमने discuss किया है I think YouTube पर we were the first one जब हमने बा लोगों को ठीक sex की अगर हम बात करें तो यह क्या है biological entity है सारी दुनिया जानती है ठीक है यह जैविक है यह हमारी biology से समंदित है इसमें हमारा कोई खास रूल नहीं है कि हमने बनाया है समाज ने बनाया ऐसा तो नहीं है ना while gender is socially constructed आपका एक topic भी है gender as a social construct link एक सामाजिक दौरा बनाया गया है जो हम male female की बात कर रहे हैं a option is the right answer जो कि आप लोग रही है sex biologically socially नहीं हो सकता biologically होगा culturally नहीं हो सकता sex biological होगा sex socially होई नहीं सकता तो बाखी तीनों options तो वैसे ही हट जाने थे ठीक है आगे बढ़ेंगे question number 14 देखेगा एक बार question number 14 देखेगा which of the following tools should be used by the teachers to assess children which of the following tools should be used by the teachers to assess children working groups हाँ groups में सीखना cooperate करके सीखना हमेशा अच्छा रहेगा बच्चे के लिए यह option हमेशा याद रखेगा जहां सहयोग की बात आएगी that means बात सही है classroom participation कक्षा में भागिदारी बिल्कुल participate करना चाहिए बच्चे को class में portfolio से बच्चे की progress का उसके interest का उसकी uniqueness का पता लगेगा इसमें सारी एक होती है portfolio जिसमें सब को 6 बच्चे के बारे में उसकी achievements है presentations के थुरू आप सिखा सकते हैं या assess कर सकते हैं तो चारों ही बाते ठीक हैं question पे next question है 15th which of the following statements about language and cognitive development is correct यानि कि कौन साइक statement भाशा और संग्यान के बारे में सही है भाशा और संग्यान समझते हैं mental abilities का development मानसे शमताओं का विकास जिसमें हमारा सोचना समझना सीखना understand करना memory perception imagination ये सब आते हैं ठीक तो language और cognition के बारे में कौनसी एक बात सही है देखिएगा language plays an important role in cognitive development भाशा की संग्यानात्मक विकास में महतुपूर्ण भूमिका होती है बात सुनने में ठीक लग रही है कोई ऐसी दिक्कत नहीं लग रही इस पर चर्शा बात में करेंगे पहले चारों option पढ़ लेते हैं language does not play any important role in cognitive development ऐसा कोई भी समझदार व्यक्ती नहीं कह सकता कि language का कोई रोल नहीं है language hinder the process of cognitive level language कैसे बाधा बन सकती है संग्यानात्मक इस्तर में language and cognitive development are independent process यानि एक दूसरे से स्वतंत्र है एक दूसरे पर निर्भर नहीं है कोई संबंध नहीं है ऐसा नहीं कह सकते most of the psychologists या linguist ये बात मानते हैं कि language plays an important role in cognitive development यानि भाशा का संग्यान के विक्रास में बहुत ज्यादा एहम रोल है एहम भूमिका निभाती है भाशा जब बात आती है cognitive development की मैं और आप कैसे बात कर रहे हैं भाशा से ही कर रहे हैं आपके और मेरी समझ कैसे विक्सित हो रहे है भाशा का बहुत बड़ा रोल है उसमें अगर हम convey ना कर पाएं चाहे लिखके बोलके सुनके पढ़के तो कैसे समझ विक्सित होगी तो हम कह सकते हैं language plays an eminent role in development of your cognitive skills ठीक ऐसा language को टूल भी कहा है वाइग उसकी ने हर कोई कहेगा और कहा भी जाता है जिल नोगों को ज़्या जादा भाशाएं आती हैं दो या दो से अधिक भाशाएं आती हैं उनका cognitive development अच्छा होता है उनका सन्यानात्मक विकास अच्छा होता है उनकी सोचने समझने तर्क करने की शमता अच्छी होती है यह बिल्कुल clearly evident बात है A option is the right answer